Hello everyone, after a very long time welcome back to the channel. So आज हम इस वीडियो में इम्पॉर्टेंट आर्टिकल्स को देखने वाले हैं, अनुच्छेद जो हैं संविधान में उनके बारे में। और अभी जैसे कि SSC CGL के एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, तो जितना मैंने देखा है आर्टिकल से एक या दो क्वेश्चन ज़रूर रहते हैं जीके वाले पार्ट में। तो अच्छा होगा अगर आप देने जा रहे हैं एग्ज़ाम तो आप इस ये जो पार्ट है इसको रेडी करके जाएँ। मुश्किल नहीं है बिल्कुल भी, बहुत आसान है। बस एक बार रिवीजन आपका हो जाएगा तो वहाँ पर टाइम नहीं लगेगा एक घंटे में, क्योंकि हंड्रेड क्वेश्चन करने हैं तो टाइम देना, टाइम जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम में, राइट। तो चलिए देखते हैं आर्टिकल। तो सबसे पहले हम लिस्ट देख लेते हैं एक बार। सबसे पहले है आर्टिकल एक से लेकर पाँच तक। ये बात करता है यूनियन एंड इट्स टेरिटरी की, यानी कि भारत के अंदर जो संघ है और उसका राज्य क्षेत्र है वो कितना है, किस एरिया को भारत का क्षेत्र माना जाएगा, ठीक है। और जब हम बोलते हैं भारत तो उसमें भू क्षेत्र की अगर बात करें, लैंड की बात करें तो क्या-क्या शामिल होगा, ये कहा गया आर्टिकल एक से लेकर पाँच तक। इसमें ही ये भी बताया गया है कि अगर कोई नया राज्य बनाना है, राज्य का नाम चेंज करना है या फिर राज्य की बाउंड्रीज चेंज करनी है, तो ये सब काम भी कौन करेगा, किसके हाथों में ये शक्तियाँ दी गई हैं, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट आर्टिकल पाँच से लेकर ग्यारह, ये बात करता है सिटीजनशिप यानी कि नागरिकता की, कौन सा व्यक्ति है जिसे भारत का नागरिक माना जाएगा, भारत के नेचुरल सिटीजन्स कौन से होंगे, अगर कोई सिटीज़न नहीं है लेकिन बनना चाहता है तो उसकी क्या कंडीशंस हैं, अगर किसी की सिटीज़नशिप ख़त्म करनी है तो उसके लिए क्या-क्या प्रोसेस है या क्या उसका आ, क्या कंडीशंस हैं, ये सभी के बारे में बात की गई है आर्टिकल पाँच से लेकर पंद्रह तक, पाँच से लेकर ग्यारह तक। अब नेक्स्ट आते हैं आर्टिकल बारह से पैंतीस, पार्ट थर्ड के अंतर्गत ये आता है, ये भी याद रखिएगा। और ये जो पार्ट है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो कि बात करता है हमारे फंडामेंटल राइट्स की। और ये जो हमारे छः फंडामेंटल राइट्स हैं इनमें से क्वेश्चन पूछा जाता है ना, बहुत चांसेस हैं इसके, तो याद रखिएगा मौलिक अधिकार आर्टिकल बारह से पैंतीस में दिए गए हैं। हमारे पास कुल छः ऐसे अधिकार हैं जो मौलिक अधिकार हैं, पहले सात हुआ करते थे, लेकिन जो संपत्ति का अधिकार है, राइट टू प्रॉपर्टी है, उसको फंडामेंटल राइट से हटा दिया गया, एक लीगल कॉन्स्टिट्यूशन राइट बना दिया गया। और आर्टिकल तीन सौ ए में फ़िलहाल हमें राइट टू प्रॉपर्टी देखने को मिलता है। इसके अलावा जो छः राइट्स हैं वो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, ये कौन-कौन से हैं एक बार देख लेते हैं। तो बारह से पैंतीस में है ना, यहाँ पर ये सारे छः राइट्स हैं जो चौदह से शुरू होते हैं, लेकिन क्योंकि बारह से फंडामेंटल राइट्स स्टार्ट हैं तो बारह और तेरह में क्या है ये एक बार मैं बता देती हूँ, इसमें नहीं मेंशन है लेकिन सुन लीजिए। आर्टिकल बारह में क्या बोला गया है, हमारे कई सारे मौलिक अधिकार ऐसे दिए हैं जिनमें राज्य शब्द का यूज़ किया गया है, है ना। ये राज्य ये नहीं कर सकता या फिर राज्य के पास ये राज्य की ड्यूटी है कि वो अवसर की समानता प्रोवाइड करे, राज्य भेदभाव ना करे। इस तरह से हमारे सारे मौलिक अधिकार में किसी न किसी तरह से राज्य शब्द का प्रयोग किया गया है। तो ये जो राज्य है ये क्या होगा, इसकी परिभाषा दी गई है आर्टिकल बारह में, ठीक है।
और राज्य क्या होगा, तो हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके अंतर्गत जितना भी काम है, हमारा जो स्टेट गवर्नमेंट होती है, पंचायतें हैं, नगर पालिका है, जो तीन थ्री टायर सिस्टम है या फिर तीन लेवल ऑफ गवर्नमेंट है हमारे यहाँ, ये सभी राज्य में शामिल होगा। इसके अलावा अलग से कोई भी बॉडी होती है, चाहे वो संवैधानिक बॉडी हो या फिर वैधानिक बॉडी हो, जैसे कि हमारे पास एलआईसी है, ओएनजीसी है, सेल है, ये सभी भी राज्य के अंतर्गत शामिल किए जाएंगे। ठीक है, तो ये परिभाषा जो है आर्टिकल 12 में दी गई है। उसके बाद आता है आर्टिकल 13, आर्टिकल 13, इसमें क्या बोला है कि ऐसी, ऐसे कोई भी कानून नहीं बनाए जाएंगे जो इन मौलिक अधिकारों का हनन करते हों। ठीक है, और अगर ऐसा कोई भी कानून, कोई भी विधि, कोई भी विधान ऐसा बन गया है जो इन मूल अधिकारों का उल्लंघन करता है, इनका हनन करता है, तो ऐसे किसी भी कानून को चुनौती दी जा सकती है न्यायालय में। ठीक है, तो मेनली बताया गया है कि कोई भी ऐसे कानून जो मूल अधिकारों का हनन करते हों वो न्यायिक समीक्षा योग्य हैं या फिर जुडिशियल रिव्यू उनका किया जा सकता है, ये कहा गया आर्टिकल 13 में। उसके बाद आए आर्टिकल 14 टू 18, इसमें बोला गया है राइट टू इक्वालिटी। अब ये तो 14 से 18 हो गया, लेकिन एग्जाम में आप थोड़ा डिटेल में पूछते हैं तो ऐसे पूछ लेते हैं कि आर्टिकल 15 में क्या कहा गया है या फिर 17 में क्या कहा गया है। तो एक बार मैं ये भी आपको बोल कर बता देती हूँ, सुन लीजिएगा। सबसे पहले आर्टिकल 14 ये क्या बोलता है कि कानून के सामने सभी सम, आ, सभी समान हैं। ठीक है, कानून किसी के भी साथ भेदभाव नहीं करेगा। आर्टिकल 15 की बात करें तो ये बोलता है कि आ, कुछ ऐसे कंडीशंस बताई हैं जैसे कि धर्म, मूलवंश, लिंग, जन्म स्थान, इन सभी के आधार पर राज्य किसी के साथ भेदभाव नहीं करेगा। फिर आता है नेक्स्ट 16, 16 में कहा है अवसर की समानता, इक्वल अपॉर्चुनिटी राज्य सभी को देगा। जब हम बात करते हैं आर्टिकल 17 की तो यह कहता है कि छुआछूत जो हमारे समाज में बहुत प्राचीन समय से आ रही है उसको समाप्त करने का काम करता है आर्टिकल 17। छुआछूत की घटना कोई भी अगर होती है तो वो पनिशेबल ऑफेंस है। ठीक है, और फिर आते हैं आर्टिकल 18 पर, तो इसमें क्या बोला है कि कोई भी टाइटल्स है ना वो नहीं दिए जाएंगे किसी व्यक्ति को, कुछ एक्सेप्शन के साथ, जैसे कि कोई मिलिट्री का कोई टाइटल है या फिर विद्या संबंधी एजुकेशन के फील्ड में कोई टाइटल है, उनको हटाकर उनके अलावा कोई भी टाइटल किसी को नहीं दिया जाएगा या कोई भी व्यक्ति कोई टाइटल एक्सेप्ट नहीं करेगा। अच्छा, इसी से रिलेटेड एक फैक्ट मैंने कुछ दिन पहले देखा था कि महात्मा गांधी जो है ना, उन्हें हम क्या बोलते हैं, फादर ऑफ द नेशन, राष्ट्रपिता। लेकिन लीगली कहीं भी ये नहीं लिखा है कि महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता का टाइटल लीगली नहीं दिया गया है।
और क्यों हम ऐसा कहते हैं? क्योंकि आर्टिकल 18 जो हमारा है ये टाइटल्स को बैन करता है, टाइटल्स पर रोक लगाता है। ठीक है, तो हम, वैसे हम महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता मानते हैं, लेकिन लीगल तौर पर अगर देखा जाए तो ये कहीं भी मेंशन नहीं है कि महात्मा गांधी हमारे फादर ऑफ द नेशन हैं। फिर आ जाता है नेक्स्ट है हमारा 19 से 22, इन Articles में राइट टू फ्रीडम के बारे में बात की गई है। अब इसमें पहले बात करें आर्टिकल 19 की, तो इसमें छः तरह के राइट दिए गए हैं और ये हैं sub section A B C D E F E और जी। ये सारे छः राइट्स जो हैं ये राइट टू फ्रीडम के अंतर्गत आते हैं। कौन कौन से हैं छः? बोलने की और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, सम्मेलन करने की स्वतंत्रता, संघ या फिर ग्रुप जिसे कहते हैं, एक एसोसिएशन बनाने की स्वतंत्रता, कहीं भी घूमने फिरने की, कहीं भी रहने की और कोई भी व्यवसाय करने की स्वतंत्रता। ये छः तरह के राइट्स आर्टिकल 19 में दिए गए हैं। फिर उसके बाद है आर्टिकल 20, इसमें क्या बोला है? इसमें बोला है कि अपराध अगर किसी ने किया है तो उसके भी कुछ राइट्स होते हैं, उनकी सुरक्षा करना, या इसे हिंदी में कहते हैं अपराध के लिए दोष सिद्धि से रिलेटेड प्रोटेक्शन। ठीक है, अब इसमें किस तरह का प्रोटेक्शन दिया जाता है? तो जैसे किसी व्यक्ति ने कोई अपराध किया है, अब मान लीजिए कि अपराध उसने किया था दस साल पहले और जिस समय उसने वो काम किया था तब उसे अपराध की श्रेणी में नहीं गिना जाता था, लेकिन आज उस वो उसके काम को अपराध के कैटेगरी में डाल दिया गया है। तो उस दस साल पहले चीज़ के लिए जो उस टाइम अपराध था ही नहीं, उसे आज सज़ा नहीं दी जा सकती है। ठीक है, और इसी तरह से किसी भी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से ज़्यादा सज़ा नहीं दी जा सकती, तो ये भी एक प्रोटेक्शन दिया गया है। और आपने ये देखा होगा कि किसी व्यक्ति को अपने विरुद्ध कोई गवाही देने के लिए फोर्स नहीं किया जा सकता, बाध्य नहीं किया जा सकता है। तो ये अधिकार जो है ये सभी दिए गए हैं आर्टिकल 20 में। उसके बाद बात बात करें आर्टिकल 21 की, तो ये क्या बोलता है? राइट टू लाइफ। ठीक है, इसके बारे में बात करता है आर्टिकल 21। और फिर है 22, ये बोलता है कि कुछ दशाओं में गिरफ्तारी से प्रोटेक्शन की बात करता है। कैसे, कुछ एग्जाम्पल मैं देती हूँ। जैसे कि आपने ये चीज़ आपको पता होगी कि महिलाओं को अगर गिरफ़्तार करना है तो ये कानून है कि शाम के सात या आठ बजे के बाद गिरफ्तार गिरफ़्तार नहीं कर सकते हैं और गिरफ्तारी के लिए एक महिला कांस्टेबल ही चाहिए या फिर महिला पुलिस ही चाहिए। इसी तरह से होता है कि अगर गिरफ्तारी की जा रही है किसी की तो उसे इन्फॉर्म किया जाएगा कि उसे किस लिए गिरफ़्तार किया जा रहा है। तो ये जो इन्फॉर्मेशन का राइट है ना, ये भी इसके अंदर, इसकी, इसी के अंदर आता है। और आपने ये सुना होगा कि 24 घंटे में मजिस्ट्रेट के सामने पेश होने का अधिकार भी है। अगर नहीं किया जाता है तो ये फंडामेंटल राइट का उल्लंघन होगा।
तो इस तरह के जो भी अधिकार है ना, गिरफ्तारी से रिलेटेड जो भी प्रोटेक्शन के लिए अधिकार दिए गए हैं, ये सभी आर्टिकल 22 में हैं। अब यहीं पर एक आर्टिकल छूट गया है, इक्कीस ए जो है, इसके बारे में भी जान लीजिए। इक्कीस ए जो है इसे बाद में ऐड किया गया। कब ऐड किया गया? 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था। कब हुआ था? 2002 में हुआ था। और इसमें आर्टिकल इक्कीस ए को शामिल किया गया, जिसमें शिक्षा का अधिकार दिया गया है, राइट टू एजुकेशन। तो ये अगर पूछा जाए, इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, राइट टू एजुकेशन कौन से अधिकार में, आ, कौन से आर्टिकल में दिया गया है, तो इक्कीस ए में दिया गया है। और इसमें बोला गया है कि छः से चौदह साल के उम्र के जो बच्चे होते हैं उन्हें फ्री और कंपलसरी एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी। उसके बाद आ जाते हैं तेईस चौबीस, ये बात करते हैं राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। अच्छा, ज़्यादा डिटेल में तो नहीं हो रहा है, लेकिन डिटेल में होना मुझे लगता है कि ज़रूरी है, क्योंकि एग्जाम में मैं ये तो बता दूंगी पच्चीस से अट्ठाईस ये है, उनतीस से तीस ये है, लेकिन अगर बीच से कहीं पूछ लेंगे तो आप कैसे आंसर करेंगे। और हालांकि मैं ये अज्यूम कर रही हूँ कि आपको ये सब आते हैं, पहले आप पढ़ चुके हैं, लेकिन अब लास्ट मोमेंट पर रिविजन के लिए भी ज़रूरी है। तो देख लीजिए तेईस और चौबीस में दिया गया राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। तो तेईस की बात अगर करें तो ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो होता है ना, उससे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। और आर्टिकल चौबीस जो है ये बच्चे जो कारखानों में काम करते हैं, ख़तरनाक कामों में उनको लगाया जाता है, या बाल मजदूरी जिसे कहते हैं, चाइल्ड लेबर, उससे प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है आर्टिकल चौबीस। उसके बाद आ जाता है आर्टिकल पच्चीस से लेकर अट्ठाईस। ये सभी आर्टिकल्स बात करते हैं राइट टू रिलीजियस फ्रीडम की। तो अब यहाँ एक एक आर्टिकल देखते हैं। सबसे पहले आर्टिकल पच्चीस, ये क्या बोलता है कि किसी भी व्यक्ति को कोई भी धर्म को अपनाने की स्वतंत्रता है। कोई भी व्यक्ति किसी भी रिलीजन को माने, उसका आचरण करे या उसका प्रचार करे, ये व्यक्तियों के पास ये फ्रीडम है, ठीक है, और ये एक फंडामेंटल राइट है। उसके बाद है आर्टिकल छब्बीस, ये बोलता है कि किसी भी व्यक्ति को या किसी भी संस्था को अपने धर्म से रिलेटेड कुछ भी काम करना है तो वो कर सकता है, ठीक है। तो अभी ये दोनों में डिफरेंस समझिएगा। जो आर्टिकल पच्चीस है ये एक व्यक्ति को अधिकार दे रहा है कि वो इंडिविजुअल लेवल पर किसी भी धर्म को माने, किसी भी धर्म का आचरण करे, किसी भी धर्म को फॉलो करे, उसका प्रचार करे। आर्टिकल छब्बीस जो है ये धार्मिक संप्रदाय को अधिकार दे रहा है कि कोई भी एक संप्रदाय है, धार्मिक संप्रदाय है, वो अपने धर्म के लिए जो भी काम करने हैं, जैसे कोई मंदिर बनाना है, कोई फेस्टिवल है तो फिर उस पर आयोजन करना है कुछ, या फिर मस्जिद बनाना है, या इस तरह का गुरुद्वारा बनाना है, ऐसा कुछ भी काम करना है तो वो करने के लिए फ्री हैं, ठीक है। तो ये हो गए पच्चीस और छब्बीस। उसके बाद बात करें आर्टिकल सत्ताईस की, तो ये क्या बोलता है कि कोई भी व्यक्ति किसी धार्मिक कार्य के लिए खर्च कर रहा है तो उसको उस खर्च पर टैक्स देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा, ठीक है। और या फिर इसमें ये भी बोला गया है कि राज्य जब टैक्स ले रहा है ना, तो टैक्स को इसलिए नहीं ले सकता है कि जैसे कि मान लीजिए कि गवर्नमेंट बोलती है कि हमें मंदिरों की का रखरखाव करना है, देखभाल करनी है और इसके लिए हम टैक्स लगा रहे हैं, तो इस तरह का ना कोई भी टैक्स नहीं लगाया जा सकता है।
और ऐसा क्यों किया गया है? ताकि ये इंश्योर किया जा सके कि राज्य किसी एक धर्म का पक्ष ना ले, ठीक है। तो ये बोला गया आर्टिकल 27 में। उसके बाद आता है आर्टिकल 28, जो चौथा आर्टिकल है राइट टू रिलीजियस फ्रीडम का। ये बात करता है कि राज्य कोई भी इंस्टीट्यूशन चला रहा है, चाहे स्कूल चला रहा है, कॉलेज चला रहा है या कोई भी इंस्टीट्यूशन जो राज्य चला रहा है एजुकेशन की फील्ड में, उसमें किसी भी प्रकार की धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी, ठीक है। तो ये बोला गया आर्टिकल 28 में। उसके बाद है आर्टिकल 29 और 30, ये बात करते हैं कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स की। इनमें क्या बोला है, तो 29 जो है ये बात करता है माइनॉरिटीज़ के प्रोटेक्शन की, जो अल्पसंख्यक होते हैं उनके हित सुरक्षित रह सके इसकी कोशिश की जाती है इसके आधार पर, आर्टिकल 29 के आधार पर। इसमें किस तरह से हितों की बात की जा रही है, तो जो अल्पसंख्यक हैं, माइनॉरिटी हैं, उनके उनकी जो भाषा है, कोई उनकी बोली है, वो उनकी कोई उनका कल्चर है, उनको सुरक्षित रखने का अधिकार है, ठीक है। और उसके बाद आता है आर्टिकल थर्टी। थर्टी क्या बोलता है कि जो भी माइनॉरिटीज़ हैं, अल्पसंख्यक वर्ग हैं, वो अपने कल्चर को सुरक्षित रखने के लिए किसी भी प्रकार की एजुकेशनल कोई संस्था उन्हें बनानी है या फिर उन इंस्टीट्यूशंस का प्रबंधन करना है तो उससे नहीं रोका जाएगा, ठीक है। तो अल्पसंख्यक वर्ग अपने हितों की सुरक्षा के लिए अब आ, किसी भी प्रकार के धार्मिक संस्थान भी बना सकते हैं, धार्मिक संस्थान नहीं, शिक्षा संस्थान बना सकते हैं। उसके बाद आता है आर्टिकल बत्तीस। आर्टिकल बत्तीस आ जाता है। इकतीस कहाँ गया, उनतीस तीस के बाद बत्तीस आ गया। इकतीस में क्या था, हमारे संपत्ति का अधिकार जो था, राइट टू प्रॉपर्टी, वो दिया गया था, जिसको रिपील कर दिया गया। बत्तीस में क्या है, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़। इसमें बोला गया है ये जो है इन सभी को प्रोटेक्ट करने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपने आर्टिकल 32 के विषय में इससे रिलेटेड एक कथन भी सुना होगा डॉक्टर बी आर अंबेडकर का। उन्होंने आर्टिकल 32 को संविधान की आत्मा कहा था, है ना। क्यों कहा था? क्योंकि ये सभी आर्टिकल्स को सुरक्षित रखने के लिए ये आर्टिकल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या बोला गया है कि अगर ये सभी हमारे फंडामेंटल राइट्स का हनन होता है, कोई व्यक्ति, कोई राज्य या फिर आ, कोई इंस्टीट्यूशन, कोई बॉडी, कोई भी अगर हमारे इन फंडामेंटल राइट्स का हनन करते हैं तो हमें इन्हें वापस से लागू करवाने के लिए कोर्ट के पास, डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट के पास जाने का अधिकार है, ठीक है। तो article 32 right to constitutional remedies, ये खुद में ही एक फंडामेंटल राइट है जिसे चेंज नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो इससे सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट कोई भी नकार नहीं सकते। अगर हम जाते हैं ना कि हमारे फंडामेंटल राइट का हनन हुआ है तो वो मना नहीं कर सकते कि हम इस केस को नहीं लेंगे, हम इसकी सुनवाई नहीं करेंगे, क्योंकि ये अपने आप में एक फंडामेंटल राइट है। तो ये हो गए हमारे सारे फंडामेंटल राइट। आर्टिकल 19 के अंदर कौन कौन से हैं ये पहले ही मैंने बता दिया है।
और ये भी याद रखिएगा आर्टिकल 32 जो है, क्योंकि ये क्या है, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़, तो इसके लिए प्रोवाइड किया गया है रिट। पांच तरह की रिट होती हैं जो सुप्रीम कोर्ट जारी करता है, हाई कोर्ट भी जारी कर सकता है, तो ये आर्टिकल 32 के अंतर्गत ही है। क्यों दी गई है? ताकि हमारे फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट किया जा सके। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर। तो इसमें बोला गया आर्टिकल 36 से 51 के बारे में बात की गई है। इसमें डीपीएसपी को मेंशन किया गया है, जो कि है राज्य के नीति निर्देशक तत्व, directive principles of state policy. इसका पार्ट भी याद रखिएगा, पार्ट 4 के अंतर्गत ये वाला, ये articles दिए गए हैं, डीपीएसपी मेंशन किया गया है। डीपीएसपी क्या है? तो ये कुछ ऐसे निर्देश हैं जो राज्य को दिए गए हैं संविधान के द्वारा, इन्हें लागू नहीं किया गया। ये भी सारे इंपॉर्टेंट हैं, आप देखेंगे ना सारे इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन इन्हें बाध्यकारी नहीं बनाया गया है। क्यों नहीं बनाया गया? क्योंकि जब हमारे देश आज़ाद हुआ था तो हमारे पास इतने रिसोर्सेज नहीं थे कि हर एक चीज़ को हम बाध्यकारी बनाएं कि राज्य को ये करना ही है, ठीक है। तो इसीलिए इनको एक निर्देश के तौर पर कि राज्य कुछ भी काम करे तो एक बार इन पर नज़र डाल ले कि इनको ध्यान में रख के ही हमें अपनी पॉलिसीज़ बनानी है या आगे बढ़ना है। कुछ यहाँ पर इम्पॉर्टेंट मेंशन किए गए हैं, जैसे कि है आर्टिकल 39 जो है, ये किस बारे में है? अच्छा, ये थोड़ा सा, थोड़ा सा ये गलत हो गया है। गलत क्या हुआ है, ठीक ही है, बट यहाँ पर कुछ मेंशन करना रह गया है। आर्टिकल 39 ए है, इसको बाद में ऐड किया गया था संविधान में, और ये किस बारे में है? लीगल हेल्प, जस्टिस जो है वो सभी को प्रोवाइड किया जाए। हमारे, हमारी जो प्रियम्बल है, संविधान की प्रस्तावना है, उसी में कहा गया है ना, जस्टिस की बात की गई है तीन तरह के, तो वो जस्टिस सबको मिले, समान न्याय सबको मिले, इसके लिए ज़रूरी है कि हमारे देश में जो गरीब वर्ग है उन तक भी न्याय पहुँचे किसी न किसी तरह, ठीक है, तभी सही अर्थों में समान न्याय की व्यवस्था लागू होगी। तो इसीलिए 39 ए जो है ये आर्टिकल, इसमें ये कहा गया कि फ्री लीगल एड प्रोवाइड की जाएगी गरीब लोगों को, ठीक है। और ये इसमें ऐड किया गया था, कब ऐड किया गया था याद रख सकते हैं आप, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो हुआ था 1976 में, इस समय पर इसे संविधान में ऐड किया गया था। और कुछ ऐसी सर्विसेज की आपने नाम भी सुनी होंगी, जैसे कि प्रो बोनो लीगल सर्विस है, टेली लॉ सर्विसेज हैं, या फिर न्याय मित्र है। ये सभी इसीलिए शुरू की गई ताकि फ्री लीगल एड प्रोवाइड की जाए गरीब वर्गों को। तो 39 A legal help, free legal help provide करता है। फिर 40 जो है, आर्टिकल 40 ग्राम पंचायत के बारे में बात करता है, ये याद रखिएगा। और इसी के आधार पर, इसी निर्देश को ध्यान में रखते हुए जो हमारे पंचायत और नगर पालिका हैं, इन्हें कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया था, ठीक है। तो सबसे पहले संविधान में यहीं पर ऐड की गई थी, बाद में कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दिया गया और प्रॉपर मैकेनिज्म उसका बनाया गया। फिर आर्टिकल 44 है, ये फ़िलहाल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है उत्तराखंड की वजह से, तो इसका याद रखिएगा। आर्टिकल 44 यूनिफॉर्म सिविल कोड, इसकी बात करता है यूसीसी, समान नागरिक संहिता। ये क्या बोलता है? बेसिकली जो सिविल लॉज है ना वो सभी के लिए समान होने चाहिए, इस तरह की बात करता है। मतलब धार्मिक आधार पर अलग अलग नियम कानून ना हो, सबके लिए एक ही नियम एक ही कानून हो। जैसे शादी हो गया, तलाक हो गया, या फिर आ, बच्चे को गोद लेना हो गया, ये सभी चीज़ें। उसके बाद है आर्टिकल 46, ये बात करता है reservation in education and jobs. तो बेसिकली एससी, एसटी या फिर समाज के जो भी कमज़ोर वर्ग हैं, वंचित वर्ग हैं, उनके लिए राज्य इस तरह का प्रयास करे कि एजुकेशन और जॉब्स में रिजर्वेशन प्रोवाइड किया जाए। तो रिजर्वेशन की व्यवस्था जो है ये कहाँ से आता है? आर्टिकल 46 से। फिर है 48 ए, ये बात करता है एनवायरनमेंट की। एनवायरनमेंट की क्या है? तो एनवायरनमेंट के प्रोटेक्शन के लिए राज्य काम करे, अच्छी हवा, अच्छा पानी, ये सब प्रोवाइड करे, इसकी बात की गई है 48 ए में। इसको भी क्योंकि ये देखिए ए यहाँ पर लगा हुआ है ना, इसका मतलब ये बाद में संविधान में ऐड किया गया, ओरिजिनली इसमें नहीं था। तो इसको भी कब शामिल किया गया? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 में। उसके बाद नेक्स्ट आता है article 50, separation of judiciary and executive की बात करता है। हमारी जो न्यायपालिका और कार्यपालिका है इनके बीच आ, शक्तियों को पृथक्करण, शक्तियों का सेपरेशन करना क्यों ज़रूरी है? उनकी अपनी स्वतंत्रता और निष्पक्षता बनाए रखने के लिए। फिर है आर्टिकल 51 जो कि इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी की बात करता है। अच्छा, एक और इसमें आप याद रख सकते हैं, इसमें मेंशन नहीं है लेकिन याद रखिएगा 43 ए जो है, सॉरी 43 बी, 43 बी ये जो आर्टिकल है ये किस बारे में है? कोऑपरेटिव सोसाइटी, सहकारी समितियाँ, इसको भी बाद में ही शामिल किया गया था। कब? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में। तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के गठन के लिए, स्वैच्छिक गठन के लिए ये एक प्रोविज़न किया गया था फोर्टी थ्री बी में। ठीक है, तो ये हो गए हमारे डीपीएसपी, ये सारे नहीं है, कुछ इंपॉर्टेंट मैंने बस मेंशन किए यहाँ पर। उसके बाद आ जाता है आर्टिकल 51 ए, ये बात करता है फंडामेंटल ड्यूटीज़ या फिर मौलिक कर्तव्यों की। इसका भी पार्ट आप याद रख सकते हैं, पार्ट फोर ए में इसको मेंशन किया गया है। और क्योंकि आप देख रहे हैं ए जो है कैपिटल है, तो इसका मतलब इसे बाद में शामिल किया गया है संविधान के अंदर। अब सवाल उठता है कब शामिल किया, तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो हुआ था 1976 में, इस समय मौलिक कर्तव्यों को, फंडामेंटल ड्यूटीज़ को संविधान का पार्ट बनाया गया था, part four A article fifty one A. ठीक है, कितने, अभी सवाल है कि कितने मौलिक कर्तव्य हैं, कितने फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं जिनको संविधान में ऐड किया है, तो ओरिजिनली 10 थे, अभी 11 हैं। ग्यारहवीं कब? 2002 में ग्यारहवीं ड्यूटी ऐड की गई थी। तो किस तरह की ड्यूटीज़ हैं इनको भी देखिए, ये भी बाध्यकारी नहीं है। अम, अगर इन्हें फॉलो नहीं कर, किया जाता है तो किसी को सज़ा नहीं दी जा सकती या फिर न्यायालय के सामने नहीं लेकर जा सकते हैं कि देखिए अपने मौलिक कर्तव्य को नहीं निभाया है इस व्यक्ति ने।
ठीक है, लेकिन ये बस मेंशन की गई कि कुछ ऐसी ड्यूटीज़ होनी चाहिए, अगर हमें अधिकार मिले हैं तो हमारी ड्यूटी भी होनी चाहिए, कुछ जिम्मेदारियां भी होनी चाहिए इसी उद्देश्य से। ठीक है, तो बहुत बेसिक सी हैं, जैसे कि संविधान का पालन करना चाहिए सभी को, संविधान का रिस्पेक्ट करनी चाहिए, देश की रक्षा करना, जो हमारा एनवायरनमेंट है उसकी रक्षा करना, सभी लोग समान हो, भाईचारे की भावना हो सबके अंदर, इस तरह की कुछ बेसिक हैं। हालांकि इसकी बहुत आलोचना की जाती है कि हमारे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जैसे टैक्स देना हो गया, आ, हम वोट डालते हैं, कई लोग वोट देने नहीं जाते हैं, है ना, हंड्रेड परसेंट तो कभी नहीं रहता है। इस तरह की कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें शामिल नहीं की गई जो की जानी चाहिए थी, लेकिन वो खैर आलोचना तो हर चीज़ की होती है, उस पर अभी नहीं आते हैं वरना बहुत <laughs> लंबा हो जाएगा और मुझे अभी भी लग रहा है कि बहुत लंबा हो रहा है। अच्छा, इसमें I am sorry but एक और चीज़ जो ग्यारहवीं ड्यूटी है हमारी, इसको एक बार देख लीजिए, ये क्या है। इसको जोड़ा गया था एटी सिक्स अमेंडमेंट जो हुआ था 2002 में, उस टाइम पर इसको ऐड किया गया था। 2002 में याद कीजिए पीछे हमने देखा था कुछ और भी शामिल किया गया था संविधान में, क्या था? आर्टिकल 21 ए। क्या था ये? शिक्षा का अधिकार, राइट टू एजुकेशन, है ना। तो इसी टाइम पर ग्यारहवा जो हमारा फंडामेंटल ड्यूटी है इसको शामिल किया गया था और इसमें कहा गया था, ये ड्यूटी दी गई थी लोगों को, नागरिकों को, कि वो अपने छः से चौदह साल के बच्चों को स्कूल भेजें, उन्हें बेसिक शिक्षा उपलब्ध कराएं। ठीक है, तो शिक्षा का अधिकार तो दिया गया था, लेकिन अधिकार कब काम आएगा? जब लोग उसको निभाएंगे, है ना, लोग उस उसके लिए कुछ काम करेंगे कर्तव्य समझकर, तो ये भी इसमें शामिल किया गया था। फिर आ जाते हैं अब इससे आगे बढ़ते हुए, तो सबसे पहले आर्टिकल 52 है जो कि बात करता है राष्ट्रपति की, कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। फिर 53 जो है ये राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्तियाँ, एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ प्रेसिडेंट, इसकी बात करता है। 54 में राष्ट्रपति के इलेक्शन की बात की गई है। 58 में योग्यता बताई गई है, एलिजिबिलिटी बताई गई है कि कौन सा ऐसा व्यक्ति होगा जो राष्ट्रपति बनने के योग्य है। और फिर ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आर्टिकल 61 जो कि राष्ट्रपति के महाभियोग की बात करता है। आगे चलते हैं, अभी आर्टिकल 169 जो है किस बारे में है? स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल। इसको अलग से मेंशन इसलिए किया गया है क्योंकि सभी स्टेट्स में लेजिस्लेटिव काउंसिल नहीं है, असेंबली सभी स्टेट्स में है ना, लेकिन काउंसिल सभी स्टेट्स में नहीं है। ये शक्ति संसद के पास है कि किसी स्टेट में लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाए या नहीं बनाए, लेकिन मर्जी राज्य की होनी चाहिए। मतलब राज्य अगर ये चाहे कि उन्हें काउंसिल चाहिए अपने स्टेट में, तो वो संसद के पास इस तरह की सिफारिश कर सकते हैं या ऐसा आवेदन उनके पास भेज सकते हैं कि हम चाहते हैं कि हमारे यहाँ काउंसिल की स्थापना की जाए, और फिर संसद इस तरह का मतलब एक वोटिंग होगी नॉर्मल सी और पास कर दिया जाएगा कि काउंसिल बनती है। तो अभी रिसेंटली सभी स्टेट्स में काउंसिल नहीं है। आपके लिए क्वेश्चन है कि बताइए कितने स्टेट्स ऐसे हैं जिनमें लेजिस्लेटिव काउंसिल और लेजिस्लेटिव असेंबली दोनों हैं, और उन स्टेट्स के नाम भी बताइए।
अभी यहाँ बात कर लेते हैं प्रेसिडेंट और गवर्नर के रिलेटेड Articles की। दोनों में बहुत सिमिलैरिटीज़ हैं। राष्ट्रपति जो हैं वो हमारे देश के प्रमुख हैं, राष्ट्र के प्रमुख हैं। गवर्नर राज्य का प्रमुख होता है, है ना। तो बस ये थोड़े से छोटे लेवल पर है राज्यपाल, गवर्नर, प्रेसिडेंट बड़े लेवल पर है, नेशनल लेवल पर है। लेकिन दोनों की शक्तियाँ बहुत सिमिलर हैं, तो इसीलिए साथ में दोनों के Articles देख लेते हैं। आर्टिकल 52 राष्ट्रपति के बारे में है, राष्ट्रपति का अपॉइंटमेंट ये आर्टिकल 54 में बताया गया है। कौन शपथ दिलाता है राष्ट्रपति को, तो जो हमारे chief justice of India CJI या फिर सीनियर मोस्ट जज जो होते हैं सुप्रीम कोर्ट के, उनके द्वारा राष्ट्रपति को शपथ दिलाई जाती है। राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति, ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर जो है आर्टिकल 123 में दी गई है, और इनकी क्षमादान की शक्ति ये दी गई है आर्टिकल 72 में। ठीक है, अब वहीं राज्यपाल की बात करें तो राज्यपाल और राज्यों में होगा और राज्यों का प्रमुख होगा, ये कहा गया आर्टिकल 53 में, 153 में। उसके बाद है राज्यपाल के अपॉइंटमेंट की अगर बात करें तो 156 में बोला गया है। ओथ की बात करें, शपथ कौन दिलाता है, तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या फिर सीनियर मोस्ट जज जो सेम इसमें है वही राज्यपाल के लिए भी है। फिर अध्यादेश, ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर राज्यपाल के पास भी है, ये है आर्टिकल 213 में। तो सिर्फ आपको नंबर आगे पीछे करना है और कुछ नहीं। ठीक है, ये 123, ये 213। और उसके बाद क्षमादान की शक्ति जैसे राष्ट्रपति के पास है वैसे ही राज्यपाल के पास भी है, और ये है आर्टिकल 161 में। नेक्स्ट देख लेते हैं, तो ये वाला बाद में देखेंगे, पहले ये देखते हैं सेंटर और स्टेट के बारे में कुछ चीज़ें बोली गई हैं। सेंटर में कौन होता है, पीएम होता है, प्राइम मिनिस्टर, जो कि है आर्टिकल 74 में। उसी तरह से स्टेट्स में सीएम होता है, आर्टिकल 163 में इसके बारे में बात की गई है। पीएम के अपॉइंटमेंट की बात करें तो आर्टिकल 75 में और सीएम की अपॉइंटमेंट आर्टिकल 164 में। तो आपको क्या करना है ना, सिर्फ पहला वाला याद रखना है। उसके बाद देखिए 74 में ये हो गया अपॉइंटमेंट, 75 में कर्तव्यों की बात करें 78 में अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया ये है 76 में। सीएम की बात करें तो 163 में सीएम के बारे में बात किया गया, ये 74 के बाद था 75, तो अपॉइंटमेंट इसकी किसमें है, 164 में है। कर्तव्य 75 के बाद 78 में पीएम के कर्तव्य बताए गए हैं। तो उसी तरह से कर्तव्य जब सीएम की बात करते हैं तो 164 के बाद 167, तो वही सेम ही रेशो रहता है। इस तरह से थोड़ा आप कनेक्ट करके याद कर सकते हैं। और advocate general of state 165 article इसमें बोला गया है। ठीक है, ये कुछ आर्टिकल हैं जो आपस में लिंक करते हैं, तो इनके बारे में देख लेते हैं। आर्टिकल 330 जो है ये reservation for S C S T in Lok Sabha की बात करता है। इसमें सीटें भी फिक्स की गई हैं, एससी के लिए 84 सीट्स हैं और एसटी के लिए 47 सीट्स हैं। 330 के बाद है 331, जिसमें लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन को नॉमिनेट करने के लिए बात की गई और इसे अबॉलिश कर दिया गया। आप लोगों को पता होगा अभी ये नहीं है। फिर उसके बाद रिजर्वेशन इन स्टेट असेंबली ये 332 में है और 333 में बोला गया एक nominated Anglo Indian in state assembly.
और राज्यसभा में भी नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं। कितने नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं? बारह। कौन इन्हें नॉमिनेट करता है? प्रेसिडेंट। और ये बोला गया आर्टिकल 80 इसका क्लॉज थ्री। Now next court के बारे में बात करें, हमारी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट। तो सुप्रीम कोर्ट के बारे में है 124 आर्टिकल, वहीं हम देखें हाई कोर्ट तो ये है 214। इसी तरह हमने देखा था ना ऑर्डिनेंस मेकिंग पावर 123 और 213, ये राष्ट्रपति की, ये राज्यपाल की। तो यहाँ पर क्या है? ये है सुप्रीम कोर्ट, ये है हाई कोर्ट। रिट पावर मैंने पहले बता दिया था, आर्टिकल 32 जो है ये रिट पावर है किसकी? सुप्रीम कोर्ट की। और उसी तरह से हाई कोर्ट के पास भी रिट पावर है, रिट जारी करने की शक्ति है आर्टिकल 226 में। लेकिन यहाँ पर ये डिफरेंस याद रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट की रिट पावर हाई कोर्ट से कम है। सुप्रीम कोर्ट केवल फंडामेंटल राइट्स को लेकर रिट जारी कर सकता है, हाई कोर्ट फंडामेंटल राइट्स के अलावा कुछ और मैटर आता है उसको लेकर भी रिट जारी कर सकता है। नेक्स्ट आते हैं आर्टिकल 63 जो है वाइस प्रेसिडेंट की बात करता है, उपराष्ट्रपति 64 बात करता है कि वाइस प्रेसिडेंट जो है वो राज्यसभा का एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होगा। Article 66 election of vice chairman और article 69 oath and affirmation by the vice president यहाँ पर आएगा, ठीक कर लीजिएगा। उसके बाद है 108 जॉइंट सिटिंग संयुक्त बैठक के लिए है। आर्टिकल 110 मनी बिल के बारे में बात करता है। 112 बजट जिसे हम कहते हैं एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, इसके बारे में बात की गई है। और आर्टिकल 148 कैग के बारे में है, controller and auditor general of India. उसके बाद आ जाते हैं हमारे इमरजेंसी प्रोविजंस पर। तो पहला जो है आर्टिकल 352, ये नेशनल इमरजेंसी के बारे में है। तीन आधार होते हैं नेशनल इमरजेंसी के लिए, कौन से हैं? युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह। ये जो है ना सशस्त्र विद्रोह, इसको फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नाइनटीन, ये सॉरी गलत हो गया, 78 होगा यहाँ पर, ठीक है। 1978 में जो चौवालीसवां संशोधन हुआ था उसके ज़रिए ये शब्द ऐड किया गया था। अम, उसके बाद नेक्स्ट हमारा है आर्टिकल फिफ्टी थ्री फिफ्टी सिक्स और थ्री सिक्सटी फाइव, ये क्या बात करते हैं? तो 356 जो है ये प्रेसिडेंट रूल की बात करता है, president rule due to constitutional failure in any state. और 365 जो है ये failure in executive directions of union. थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ। तो 356 जो है ये दोनों ही आर्टिकल्स प्रेसिडेंट रूल लगाते हैं किसी राज्य पर। इनके आधार थोड़े से अलग-अलग हैं। 356 में कौन सा आधार होता है कि अगर राज्यपाल को ऐसा लगे कि किसी स्टेट में कॉन्स्टिट्यूशनल फेलियर हुआ है, मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल के, कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग काम नहीं हुआ है, वो राज्य फेल हो गया है, तो उस टाइम पर लगाया जाता है। और 365 जो है इसमें प्रेसिडेंट रूल तब लगता है जब केंद्र सरकार ने, यूनियन ने कुछ डायरेक्शन दिए हैं राज्य को कि आपको इस तरह से काम करना है, लेकिन राज्य ने वो डायरेक्शन नहीं माने हैं, ठीक है, तो उस टाइम पर भी प्रेसिडेंट रूल लगाया जा सकता है। और उसके बाद है आर्टिकल 360 फाइनेंशियल इमरजेंसी के बारे में बात करता है। फाइनेंशियल इमरजेंसी अभी तक हमारे देश में नहीं लगाई गई है, ठीक है, वो कंडीशन नहीं आई है कि फाइनेंशियल इमरजेंसी लगानी पड़े। उसके बाद है हमारे दो इंपॉर्टेंट आर्टिकल, आर्टिकल 358 और 359, ये एक बार देख लीजिए। आर्टिकल 358 जो है ये रिलेटेड है टू अबोलिशन ऑफ आर्टिकल 19, जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं ना, आ, ऐसा बोला आपने ये पढ़ा होगा कि आ, जो आपातकाल की स्थिति होती है, इमरजेंसी के टाइम पर हमारे फंडामेंटल राइट्स ये जो हैं अबॉलिशन इनका हो जाता है। लेकिन थोड़ा सा ये यहाँ पर कंडीशन है कि 358 जो है सिर्फ आर्टिकल 19 के अबॉलिशन की बात करता है, उसके लिए प्रोविज़न बताता है कि कैसे ये अबॉलिश होंगे। और आर्टिकल 359 जो है ये है related to abolition of other rights except 20 and 21, मतलब कि हमारा जो आर्टिकल 20 है राइट टू लाइफ और 21 है, इन्हें अबॉलिश नहीं किया जा सकता है, ठीक है। जीने का अधिकार तो नहीं छीन सकते, इमरजेंसी है तब भी आप मार नहीं सकते किसी को, ठीक है। तो ये जो है ये दोनों आर्टिकल्स 20 एंड 21 इन्हें अबॉलिश नहीं किया जा सकता। इसके अलावा जो भी राइट्स हैं अगर उन्हें अबॉलिश करना है तो प्रेसिडेंट की मर्ज़ी से वो होगा, और ये कहा गया आर्टिकल 359 में। नेक्स्ट जो है आर्टिकल 262, दो सौ बासठ रिवर डिस्प्यूट की बात करता है और दो सौ तिरसठ जो है इंटर स्टेट काउंसिल के गठन का प्रावधान करता है। आर्टिकल 280 फाइनेंस कमीशन जो है इसके तहत बनाया जाता है। आर्टिकल 324 इलेक्शन कमीशन की बात करता है, इसमें ये भी कुछ देख लीजिए। 326 जो है वोटिंग राइट्स प्रोवाइड करता है, तो वोटिंग राइट जो है हमारा लीगल राइट है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, लेकिन फंडामेंटल राइट नहीं है। स्टेट इलेक्शन कमीशन भी इस्टेब्लिश किए गए आर्टिकल 243 के के अकॉर्डिंग, ठीक है। और स्टेट इलेक्शन कमीशन का काम क्या है? पंचायत और नगर पालिका के चुनावों को देखना। आर्टिकल 338 जो है नेशनल कमीशन फॉर एससी के लिए है, 338A national commission for ST के लिए है, 338B national commission for backward classes के लिए है। फिर है आर्टिकल 239 यूनियन टेरिटरी की बात ये करता है। नेक्स्ट है आर्टिकल 266 कंसोलिडेटेड फंड के बारे में है। आर्टिकल 267 कंटिजेंसी फंड के बारे में है। Article 351 to promote Hindi language, 368 amendment के बारे में बात करता है, कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट किस तरह किया जाएगा, प्रक्रिया क्या होगी। 368, 370 जो है जे एंड के के बारे में था, लेकिन अभी इसे रिपील कर दिया गया। आर्टिकल 371 अदर स्टेट्स में उन्हें कुछ स्पेशल, उन्हें स्टेटस देना है अदर स्टेट्स को, उसके बारे में है।
ठीक है, अभी आ जाते हैं क्वेश्चंस पर। तो पहला क्वेश्चन हमारे सामने, मूल रूप से संविधान में कितने अनुच्छेद हैं? तो ऑप्शंस हैं ये चार, कितने अनुच्छेद हैं मूल रूप से, there were originally how many articles in the constitution of India. तो इसका आंसर है option number B, that is 395, 395 articles हैं मूल रूप से originally. The right to move freely throughout the territory of India comes under which article of the Indian Constitution? मैंने सारे, अ, जो फंडामेंटल राइट हैं उन्हें डिटेल में बताया आपको, तो I guess आप लोग इसका आंसर कर देंगे ठीक से। इसका राइट आंसर होगा आर्टिकल 19, 19 में बोला गया है कि कहीं भी हम, मतलब पूरे इंडिया में, इंडियन टेरिटरी में कहीं भी स्वतंत्र होकर घूम सकते हैं, जा, आ जा सकते हैं। The foundation of the finance commission is laid down under which of the given articles? बहुत रिसेंटली हमने देखा है 280 जो है ये है वित्त आयोग से रिलेटेड, फाइनेंस कमीशन से रिलेटेड। नेक्स्ट है which of the Indian constitution given article has the right to privacy been incorporated as fundamental rights? Right to privacy जो है, गोपनीयता का अधिकार या निजता का अधिकार भी बोलते हैं इसे, ये संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो ये है आर्टिकल 21 में। अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखने के लिए promotion of international peace and security कौन सा आर्टिकल्स है? तो हमने देखा था डीपीएसपी, है ना, और उसमें कौन सा आर्टिकल था, एकदम लास्ट वाला जो बात करता है इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी के लिए, article 51। Which of the given articles of the Indian Constitution empowers the President to grant pardons to any person? राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति जो है ये किस आर्टिकल में है? तो ये भी हमने देखा था आर्टिकल 72 जो है राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति के बारे में बात करता है। Which of the given articles of the Indian Constitution is regarding the duties of the Chief Minister with respect to the furnishing of information to the governor? CM की ड्यूटीज़ हमने कर्तव्य देखे थे ना, पीएम के भी देखे थे, सीएम के भी देखे थे, किस में दी गई हैं? आर्टिकल 167 जो है इसमें बात की गई है कि मुख्यमंत्री का ये कर्तव्य है कि वो जो भी डिसीजन लिए जा रहे हैं असेंबली में और या फिर सीएम के द्वारा, उसकी काउंसिल के द्वारा, वो सभी, अ, अ, डिसीजंस की सूचना राज्यपाल को दे। ठीक है, ये, अ, मुख्यमंत्री का कर्तव्य है, ड्यूटी है। Which article of the Indian Constitution deals with the imposition of the President's rule? President rule की बात कौन सा आर्टिकल करता है? तो वैसे तो दो आर्टिकल थे, लेकिन इनमें मेनली जिसका नाम आता है वो है 356। ठीक है, इस, इसी के लिए ज़्यादा बोला जाता है president rule. Which of the given article of the Indian Constitution mentions the provision of Council of Minister for aid and advice of the President of India? कौन सा अनुच्छेद ये बोलता है कि राष्ट्रपति को सलाह और परामर्श देने के लिए एक मंत्री परिषद होगी?
तो ये है हमारा आर्टिकल 74 और यही आर्टिकल बात करता है प्रधानमंत्री की, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए मंत्रिपरिषद के बारे में कौन सा है, 74 है। प्रधानमंत्री के बारे में कौन सा है, 74 है। और राष्ट्रपति को सलाह और परामर्श देने के लिए मंत्रिपरिषद होगी, ये आर्टिकल भी है 74। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the given article of the Indian Constitution deals with the National Commission for Scheduled Caste? कौन सा है शेड्यूल्ड कास्ट के लिए? नेशनल कमीशन फॉर एससी के लिए है 338 और 338 ए एसटीज के लिए कमीशन की बात करता है, 338 बी बैकवर्ड क्लासेस के लिए कमीशन की बात करता है। Which of the given article of the Indian Constitution empowers the High Court to issue writ? High Court की रिट जारी करने की शक्ति कौन सा आर्टिकल है? 226। Which of the given article of the Indian Constitution the provision of Election Commission is mentioned? निर्वाचन आयोग इलेक्शन कमीशन किसमें है? तो ये आर्टिकल है 324, 324। Which article of Constitution give the provision of President of India? राष्ट्रपति से रिलेटेड कौन सा आर्टिकल है बताइए कौन सा है? ये है 52। Which article of the Indian Constitution abolishes untouchability? छुआछूत को खत्म करने के लिए कौन सा आर्टिकल है? ये है आर्टिकल 17। नेक्स्ट आ जाता है, a financial emergency can be declared by applying. Financial emergency को अप्लाई करने के लिए कौन सा अनुच्छेद है? तो ये है आर्टिकल हमारा 360, 360। Which of the following articles of the Constitution deals with the fundamental duties? Easy question है, इक्यावन A. Which article of the Indian Constitution, uh, did Doctor B R Ambedkar term as the heart and soul of the Indian Constitution? भारतीय संविधान की हृदय और आत्मा डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कहा था, मैंने आपको बताया भी था किसे कहा है, आर्टिकल 32 को। Which of the following article of Indian Constitution dealt with the appointment of Attorney General of India? Attorney General of India के लिए है आर्टिकल 76। उसके बाद नेक्स्ट है, according to Supreme Court verdict which articles have guaranteeing the right to information to Indian citizens and later made an intrinsic, intrinsic part of the Right to Information Act 2005। Right to information जो है, सूचना का अधिकार कौन से आर्टिकल से निकल कर आया है और बाद में फिर इसको एक राइट बना दिया गया और ये एक्ट 2005 का लेकर आए। तो इसका आंसर होगा option number D. Important question है, बहुत ज़्यादा याद रखिएगा। प्राइवेसी, जो राइट टू प्राइवेसी है वो सिंपल है, कई बार पूछ लिया गया है, ये वाला इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हमारा ये जो राइट टू इन्फॉर्मेशन है ये कौन से आर्टिकल से निकल कर आया है। तो आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21 क्या क्या कहा गया है? 19 है right to freedom of speech and expression और 21 है right to life and personal liberty. ठीक है, तो इन दोनों अधिकारों के लिए, इनके अच्छे से इस्तेमाल के लिए राइट टू इन्फॉर्मेशन ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following articles और schedules in the Indian Constitution deals with the autonomous district council? जो स्वायत्त जिला परिषद है उससे रिलेटेड कौन सा आर्टिकल या फिर शेड्यूल है? तो यह है सिक्स शेड्यूल।
What does article 300 A deals with? 300 A जो है आर्टिकल ये किससे रिलेटेड है? तो ये मैंने बताया था आपको राइट टू प्रॉपर्टी के लिए फंडामेंटल राइट से हटाकर राइट टू प्रॉपर्टी जो है 300 ए में दिया गया है हमें, तो ये एक लीगल और कॉन्स्टिट्यूशन राइट है। तो इस तरह से ये आर्टिकल से रिलेटेड हमारी ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। आई होप आपको अच्छी लगी हो और अपकमिंग एग्जाम के लिए रिवीजन आपका अच्छे से हो गया हो। Thank you so much watching the video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.